अगर आपने कोई भी मैसेज को या फिर sms को ब्लॉक कर रखा है और दोस्तों आप चाहते हैं उस मैसेज को unblock करना, और दोस्तों अगर आपको मालूम नहीं कैसे मैसेज को unblock किया जाता है, तो दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूँ कैसे आप मैसेज को यानी कि sms को unblock कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Hindi में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों कोई भी मैसेज को unblock करने का सेम तरीका होता है। वीडियो का अगर आप ध्यान से देखते हैं लास्ट तक तो 100% आपको समझ में आ जाएगा कैसे sms को जो है unblock किया जाता है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है और दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सेटिंग में आने के बाद नीचे के साइड में आपको आना है और यहाँ पे आपको एक ऐप्स नाम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं फर्स्ट नंबर पे ही आपको देखने को मिल जाएगा सिस्टम ऐप सेटिंग। यहाँ पे जो है आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे सिस्टम ऐप सेटिंग के अंदर आ जाते हैं, यहाँ पे आपको जो है एक कॉल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका कॉल सेटिंग के अंदर जो है ब्लॉक लिस्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आपके मोबाइल फोन में कुछ इस प्रकार से ब्लॉक लिस्ट का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है या फिर दोस्तों कॉल सेटिंग नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे मैं आपको एक आसान तरीका बताता हूँ। सिंपली आपको जो है यहाँ पे डायलर पैड को ओपन कर लेना है जहाँ से आप कॉल को लगाते हैं। यहाँ पे आने के बाद ऊपर की साइड में या फिर नीचे के साइड में जो है आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हैं आप डायरेक्टली जो है सेटिंग के अंदर पहुंच जाइएगा, कॉल सेटिंग के अंदर। अब यहाँ पे जो है आपको ब्लॉक लिस्ट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लॉकेड नंबर पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है, अ, तीन नंबर को मैंने जो है ब्लॉक किया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्लॉक sms लिखा हुआ है तीनों नंबर के बगल में। अब जो है आपको जो भी नंबर को ब्लॉक लिस्ट से हटाना है उस पर दबा करके रखना है और दोस्तों यहाँ पे आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे रिमूव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप जो है इस नंबर का जो है ब्लैक लिस्ट को हटा सकते हैं। मैसेज को जो है अगर आपने ब्लॉक कर रखा है तो दोस्तों यहाँ पे आप ब्लॉक मैसेज को डिलीट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपको जितना भी मैसेज को डिलीट करना है ब्लॉक लिस्ट से, तो यहाँ पे जो है आप सिंपली जो है डिलीट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे रिमूव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए, आपका sms जो है unblock हो जाएगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।